नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Investment baba चैनल में। दोस्तों, IPO का अंजाम देखने को मिला है। हैसियत से अधिक दाम पर लिस्टिंग से निवेशकों को नुकसान। इस साल सूचीबद्ध 11 में से 10 शेयर listing price से नीचे कर रहे हैं ट्रेड। और दोस्तों, हाई पीई रेशो पर जो शेयर आए थे अब issue price से भी नीचे चल रहे हैं पांच कंपनियों के शेयर। जी हाँ दोस्तों, इस साल इस महीने आपको बहुत सारे IPO देखने को मिले हैं। मतलब कि IPO के ऊपर IPO, IPO के ऊपर IPO, कई सारे कंपनियों के IPO आए हैं। क्या इन कंपनी के जिनके IPO है इनकी वैल्यूएशन बहुत अच्छी थी या कंपनी ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की थी? ज़्यादातर दोस्तों जितने भी IPO आपने देखे होंगे अच्छे listing price पे आए थे, लेकिन दोस्तों अभी नीचे ट्रेड हो रहे हैं, अपने listing price से भी नीचे ट्रेड हो रहे हैं और रिटेल इन्वेस्टर को इससे काफ़ी सारा नुकसान हुआ है। आज सब कुछ जानेंगे दोस्तों इस बारे में, वो कौन से शेयर हैं जो अपने listing price से भी नीचे ट्रेड हो रहे हैं और अपने issue price से भी नीचे ट्रेड हो रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं Investment baba के साथ। उससे पहले दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दिल से रिक्वेस्ट है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों Investment baba चैनल बहुत ही यूनिक है, जहां पे आपको इन्वेस्टमेंट टिप्स के साथ साथ बिजनेस और बिजनेस मोटिवेशन से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती हैं। दोस्तों देश में IPO को लेकर रिटेल निवेशकों का उत्साह चरम पर है, लेकिन इन्हीं IPO में रिटेल निवेशकों को अच्छा खासा चूना लग रहा है। इस साल अब तक लिस्ट हुए 11 IPO में से 10 के शेयर listing price से कम कीमत पर ट्रेड हो रहे हैं। इनमें से 5 तो ऐसे हैं जिनकी ट्रेडिंग issue price से भी नीचे हो रही है। असल में अधिकतर IPO हाई पीई रेशो पर आए थे। सूचीबद्ध होने के बाद इनकी कीमतें जब सेटल होना शुरू हुई तो दाम गिर गए, क्योंकि रियल वैल्यू पहले ही कम थी। इस साल अब तक आए IPO में Antony waste handling, Indian railway finance corporation, home first finance, easy trip और अनुपम रसायन के शेयरों की ट्रेडिंग issue price से नीचे हो रही है। रेलटेल कॉर्प को छोड़कर अन्य सभी की ट्रेडिंग listing price से कम पर हो रही है। विश्लेषकों का कहना है कि प्राइमरी मार्केट की जो तस्वीर उभर रही है उसकी सबसे बड़ी वजह IPO की एग्रेसिव प्राइसिंग यानी ज़रूरत से ज़्यादा कीमत। दोस्तों यहाँ पे असली कहानी क्या है गौर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा इस महीने कई सारे IPO आए, चाहे उस कंपनी की वैल्यूएशन अच्छी हो चाहे ना हो, चाहे उस कंपनी का फंडामेंटल अच्छा हो या ना हो, या उस कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी हो या ना हो, लेकिन कंपनियों ने क्या किया, मार्केट की तेजी का फायदा उठाकर अपनी कंपनियों के शेयर्स को ऊंची कीमत पर लिस्ट कराया। लेकिन दोस्तों एक दिन मार्केट को तो फिक्स होना ही था और उन कंपनियों की वैल्यूएशन अब सामने आ रही है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अभी तक जितनी भी कंपनी के IPO आए, क्या कारण था कि इनके शेयर जो इनके listing price से, इनके issue price से भी नीचे ट्रेड होने लगे, उसके पीछे क्या कारण था।
दोस्तों, पहले नंबर का अगर मैं कारण आपको बताऊं, कंपनियों ने IPO की एग्रेसिव प्राइस रखी थी, बहुत ही अग्रेसिव प्राइस रखी थी। नंबर दो, बॉन्ड यील्ड, कोविड मामले बढ़ने से सेंटीमेंट बिगड़ा। नंबर तीन, घरेलू शेयर बाजार में करेक्शन शुरू हो गया। तो दोस्तों यही मेन तीन कारण थे जिस वजह से ये कंपनी अब अपने issue price से और अपने listing price से नीचे ट्रेड होने लगे। यही मेन तीन रीजंस थे। चलिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं कुछ शेयर्स की, जैसे लक्ष्मी ऑर्गेनिक 20% प्रीमियम जबकि क्राफ्ट्समैन 9.4% डिस्काउंट पर लिस्ट हुआ। लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज के शेयर बीएसई में issue price एक सौ तीस रुपये के मुकाबले में 20.15% उछाल के साथ एक सौ छप्पन पॉइंट दो जीरो पर लिस्ट हुआ। कंपनी ने 26.62% की बढ़त के साथ एक सौ चौंसठ पॉइंट छह जीरो रुपये पर बंद हुए। वहीं क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन के शेयर IPO price चौदह सौ नब्बे रुपये की तुलना में तेरह सौ पचास रुपये के साथ नौ पॉइंट चार जीरो परसेंट डिस्काउंट पर लिस्ट हुए। हाँ तो चलिए दोस्तों, मेरे पास कुछ डेटा है जो कि कल का है, शुक्रवार 26 मार्च का है। यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा कि इन कंपनियों के शेयर्स में कितनी गिरावट देखने को मिली है जो कि IPO लेकर आए थे। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों अगर मैं गिरावट की बात करूं तो एंटोनी वेस्ट IPO में सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पे इसकी listing वैल्यू क्या थी, चार सौ तीस रुपये इसकी listing वैल्यू थी। अगर मैं वर्तमान में इसकी वैल्यू बात करूं तो दो सौ पैंसठ पॉइंट नौ पाँच के करीब ये ट्रेड हो रहा है और अंतर कितने का, minus thirty eight point one five. इसी इसी तरह से दोस्तों अगर हम बात करें I R F C की, listing वैल्यू क्या थी, listing मूल्य क्या थी, पच्चीस रुपये। और अगर मैं आज वर्तमान वैल्यू की बात करूं तो तेईस पॉइंट चार पाँच पे इस ट्रेड हो रहा है। कितने का अंतर है, माइनस छः पॉइंट दो जीरो का अंतर है। इसी तरह से दोस्तों अगर मैं आगे बढ़ूं तो इंडिगो पेंट्स की listing वैल्यू क्या थी, दो हज़ार छः सौ सात पॉइंट पाँच जीरो और वो आज कितने पे ट्रेड हो रहा है, दो हज़ार तीन सौ तीस पॉइंट सात पाँच, यानी कितने का अंतर है, माइनस दस पॉइंट छः एक का अंतर है। इसी तरह से दोस्तों अगर मैं आगे बढ़ूं होम फर्स्ट फाइनेंस की, वहां पे भी दोस्तों उसके listing वैल्यू पे कम मतलब ट्रेड हो रहा है listing वैल्यू से, यहाँ पे भी गिरावट देखने को मिली। इसी तरह से स्टोव क्राफ्ट, न्यू रेका, सभी ऑलमोस्ट हिरनबा जितने भी IPO आए वो आज अपने listing वैल्यू से कम पर ट्रेड हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैंने वीडियो के शुरुआत में एक ऐसा IPO बताया था, रेलटेल कॉर्प, जो कि अपने listing price से ऊपर ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे अगर मैं listing वैल्यू की बात करूँ, एक सौ चार पॉइंट छः जीरो पे ये आया था, एक सौ चौंतीस पॉइंट जीरो पाँच पे आज ये ट्रेड हो रहा है, यानी कितने का अंतर है, अट्ठाईस पॉइंट एक पाँच का अंतर है, जो कि रेलटेल कॉर्प है। बस यही शेयर है दोस्तों जो कि अपने listing price से ऊपर ट्रेड हो रहा है। बाकी जितने भी हैं, इजी ट्रिप आप देख लें, अनुपम रसायन देख लें, इसी तरह से हिरनबा देख लें, सभी अपने listing price से नीचे ट्रेड हो रहे हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।